नमस्ते, welcome to Sangita fashion. ये जो ब्लाउज़ है, हमने इसकी ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाई हुई है। आज हम इसकी स्लीव्स डिज़ाइन बनाएँगे। तो मैं आपको ये ब्लाउज़ डिज़ाइन भी दिखा रही हूँ। मैंने इस तरह से ये ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाई हुई है। अब हम इसकी स्लीव्स डिज़ाइन बनाते हैं। अगर आपको ये ब्लाउज़ डिज़ाइन मैंने किस टाइप से बनाई है ये देखना है तो मैं नीचे इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर देख लेना मैंने ये ब्लाउज़ डिज़ाइन किस टाइप से बनाई है। अब हम इसकी स्लीव्स डिज़ाइन बनाते हैं। तो स्लीव्स डिज़ाइन का मेजरमेंट मैंने ये साढ़े पाँच या छः इंच आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने कस्टमर की डिमांड के हिसाब से ये यहाँ पे पौने छः का ये रखा हुआ है। यहाँ पे सवा पाँच इंच तक की बाजू बाजू है और आधा इंच मैंने सिलाई मार्जिन के साथ रखा हुआ है। अब हम इसको वो अस्तर की साइड से दुमड़ कर ऊपर की साइड से प्रेस टिप लगाएंगे। तो इस तरह से अस्तर की साइड से दुमड़ने की वजह से ऊपर की साइड से सिर्फ एक ही टिप आएगी। ये अब देखिए यहाँ से मैं प्रेस टिप लगा रही हूँ। तो इस टाइप से हम प्रेस टिप लगाएंगे। तो यहाँ पे ब्लाउज़ के ऊपर जो रेड कलर आ रहा है वो साड़ी में था, उस वजह से ये ब्लाउज़ के ऊपर आया हुआ है। अब इसके बाद ये प्रेस टिप लगाने के बाद हम हम यहाँ से ये बाहर की साइड से भी टिप लगाएंगे। तो बाहर की साइड से ये देखिए, ये हमारी बाहर की साइड की टिप अब कंप्लीट हो गई। अब इसके बाद बाद हम बीचों बीच सेंटर लेंगे। तो ये बीचों बीच सेंटर लेने के बाद देखिए यहाँ पे सेंटर का निशान लगाएंगे और फिर उसके बाद बाद ये जो पेपर है इसको वो इस तरह से सेंटर पे रख लेना है। और सेंटर पर रखने के बाद बाद उसके ऊपर जो हमें डिज़ाइन बनानी है उसका आकार ड्रॉ कर लेना है। तो हमें जिस टाइप से डिज़ाइन बनानी है वो आकार में इस पे ड्रॉ कर रही हूँ। तो अब आकार ड्रॉ करने के बाद देखिए जितनी छोटी चाहिए उतनी आप छोटी रख सकते हैं, जितनी बड़ी चाहिए उतनी बड़ी आपके हिसाब से आप रख सकते हैं। अब इसके बाद ये मैं कट कर रही हूँ। फिर कट करने के बाद देखिए इस तरह ये हम ये हमारे डिज़ाइन का आकार रेडी हो गया। अब यहाँ से डेढ़ या दो इंच की आप पट्टी लेकर इस तरह से हमारे डिज़ाइन के लिए ये ये नॉट्स बना कर लेनी है। तो इस तरह से ये नॉट्स बना लेनी है। इस दुमड़ कर उसके ऊपर दोनों साइड से दुमड़ कर उसके ऊपर ये टिप लगा कर लेनी है। ये जो वो आसान नॉट है, वो ये नॉट है। फिर इसके बाद आज यहाँ पे ये ये लेना है, हमारी स्लीव्स और वो डिज़ाइन लेनी है और फिर उसके बाद यहाँ पे इस तरह से क्रॉस की साइड में ये हमारी पट्टियाँ है जो इस तरह से बिठा लेने हैं। आपको जो डिज़ाइन का आकार पसंद आए इसमें आप सीधी लगा सकते हैं, आपको जो पसंद आए वो लगा सकते हैं, लेकिन मुझे ये तिरछी पट्टियाँ ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैंने जब भी कोई ऐसी डिज़ाइन आती है जहाँ से सिर्फ बाहर के साइड से डिज़ाइन बनानी हो, अंदर उसको कट बाजू नहीं चाहिए, तो मैं इसी टाइप से डिज़ाइन बनाने की ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि वो वो खूबसूरत इस तरह से दिख जाए। अब इसके बाद इस साइड से भी हमें ये वो पट्टियों को सेट कर लेना है। तो
सेट करने के बाद एक्स्ट्रा जो है उसको निकाल लेना है। देखिए इस तरह से हमें ये एक्स्ट्रा जो है वो निकाल लेना है। एक्स्ट्रा निकालने के बाद ये हमारी डिज़ाइन तैयार हो गई है। अब इस डिज़ाइन के ऊपर हमें पट्टी लेस लगानी है। जो हमने पट्टी लेस ब्लाउज़ के में लगाई थी, ब्लाउज़ की डिज़ाइन बनाने में, वही ही ब्लाउज़ की डिज़ाइन के बाद ये स्लीव्स की डिज़ाइन में भी वही पट्टी लेस लगानी है। जो आप ब्लाउज़ के डिज़ाइन में ये लेस लगाए डिज़ाइन की हो या वही आप स्लीव्स में लगाए तो ये ये कॉम्बिनेशन में बहुत अच्छी दिख जाती है। अब यहाँ से देखिए इस तरह से ये पूरी लेस लगा लेनी है। अब ये लेस लगाने के बाद हमें ये कट करके ये ये पूरा हमारा पैच तैयार हो गया। अब इसके बाद ये हमें ब्लाउज़ के ऊपर इसको अटैच कर लेना है। देखिए इस तरह से हमें ब्लाउज़ के ऊपर अटैच करना है। तो अटैच करने के बाद हमें पिंस लगाकर ये जगह सेट कर लेनी है। फिर इसके बाद इसके ऊपर और टिप लगा कर लेनी है। ये टिप लगाने के बाद देखिए हमारी डिज़ाइन कितनी खूबसूरत उभर कर आई है। अब हमने जो पेपर लगाया था उस पेपर को हमें ये इस तरह से अंदर की साइड से निकाल लेना है। देखिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके हमें ये पूरा पेपर को निकाल लेना है। इससे हमारी जो डिज़ाइन है वो हमारी डिज़ाइन बहुत अच्छी तरह से उभर कर आ जाएगी। अगर आपको मेरे ऐसे ही ब्लाउज़ डिज़ाइन, स्लीव डिज़ाइंस या फिर लटकन डिज़ाइंस, फ्लावर डिज़ाइंस, जो भी मेरे चैनल पे डिज़ाइंस है वो सब आपको पसंद आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। Thanks for watching.